नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है सूर्य ग्रहण पर सूतक से पहले और बाद में कौन से काम करेंगी कि दूर होगी आपकी घर की दरिद्रता। जी हाँ दोस्तों, हिंदू धर्म में ग्रहण को महत्ता दी जाती है। इस साल वर्ष 2019 में आखिरी सूर्य ग्रहण दिसंबर 26 को लगने जा रहा है, जो साल का तीसरा ग्रहण होगा। इससे पहले 6 जनवरी को पहला ग्रहण और 2 जुलाई को दूसरा ग्रहण लगा था। ग्रहण के समय अपने दैनिक कार्यों में कुछ विशेष बातों को ध्यान रखा जाना जरूरी होता है। ग्रहण काल से पहले लगने वाले सूतक काल को शुभ नहीं माना जाता है। कहते हैं इस काल में ना कोई कार्य किया जाता है और ना ही किसी तरह की पूजा पाठ। भारत में कई शहरों में सूतक काल के दौरान मंदिरों के पट भी बंद कर दिए जाते हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि सूतक से पहले और सूतक हटने के बाद आपको कौन से कार्य करना है। साथ ही साथ मैं 26 दिसंबर को लगने वाले ग्रहण का समय और सूतक का समय भी बताऊंगी। मेरा वीडियो लास्ट तक सुनेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो इस बार सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इस कारण सूतक का असर होगा। सूतक का समय ग्रहण के एक दिन पहले से ही शुरू हो जाएगा। सूतक 25 दिसंबर की शाम पाँच बज के तैंतीस मिनट से शुरू होगा और अगले दिन 26 दिसंबर को सुबह दस बज के संतावन मिनट पर यानी ग्रहण के समापन के साथ समाप्त होगा। सूतक लगने का काफ़ी विशेष महत्व बताया जाता है। हिंदू धर्म में सूतक लगने के बाद कोई भी कार्य नहीं किया जाता है। सूतक का समय अशुभ माना जाता है। सूतक के समय कौन से कार्य करें? सूतक लगने से पहले आपके पास जो भी खाने की सामग्री है, जैसे दूध, दही, इन सभी में तुलसी के पत्ते जरूर डाल दें। सिर्फ यही नहीं, आप चाहें तो पानी से भरे पात्रों में भी तुलसी का पत्ता डाल दें और उसी पानी को पूरे सूतक से लेकर ग्रहण तक आप इस्तेमाल करें। सूतक से पहले घर के मंदिरों पर पर्दा लगा दें या उन्हें बंद कर दें। सूतक के समय भगवान की पूजा नहीं की जाती है, इसलिए उन्हें बंद ही रखें। सूतक के समय या ग्रहण के दौरान भगवान का जाप करें और धार्मिक पुस्तकें पढ़ें। यही नहीं, आप अपने इष्ट देव की उपासना में भी कर सकते हैं, मंत्रों का उच्चारण भी कर सकते हैं। सूतक खत्म हो जाने के बाद पूरे घर की साफ सफाई करें। रखे हुए जल को प्रवाहित कर दें या पेड़ों में डाल दें। नए बर्तन में नए पानी भरें। साथ ही ग्रहण के खत्म हो जाने के बाद ही ताज़ा भोजन बनाकर उसका इस्तेमाल करें।
ग्रहण या सूतक खत्म होने के बाद मंदिर के कपाट खोल दें और मंदिर की भी साफ सफाई करें गंगाजल छिड़क कर। भगवान के सामने घी का दिया जलाएं और ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचना, नकारात्मक प्रभाव से बचने की प्रार्थना करें। सूतक खत्म हो जाने के बाद पीने का पानी बदल दें, साथ ही जरूरतमंद को खाना जरूर खिलाएं, दान दक्षिणा जरूर दें। मान्यता है कि सूतक खत्म होने के बाद ऐसा करने से घर की दरिद्रता दूर होती है। तो वर्ष 2019 का जो अंतिम सूर्य ग्रहण 26 दिसंबर को पड़ रहा है, इसका ये पौष मास की अमावस्या पर सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट पे लग जाएगा, जो कि दस बज के संतावन मिनट पे समाप्त होगा। इस बार का सूर्य ग्रहण है वो भारत समेत यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी अफ्रीका में दिखाई देगा। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।